राधे राधे दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ करेले की कलौंजी की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और करेले के भरवा से ना इसका टेस्ट बिल्कुल अलग होता है, इसके मसाले अलग होते हैं। बहुत आसान रेसिपी है पर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होता है। यकीन है हमें आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो चलिए जल्दी से रेसिपी देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम करेला ले लिए हैं और इसके नीचे वाले पार्ट को कट करके हटा दिए हैं। बीच में कट लगा लेंगे। कट लगा के इसके बीज को हमें निकाल लेना है। तो अगर पका हुआ बीज है तो आप फेंक सकते हैं, पर सॉफ्ट बीज है ना, आप देख सकते हैं यहाँ पे एकदम सॉफ्ट वाला बीज है, तो इसे ना हम मसाले में यूज कर लेंगे। तो पूरे करेले में ऐसे ही कट लगा के बीज हम निकाल लिए हैं, इसे हम मसाला में यूज करेंगे, फेंकेंगे नहीं। और आप चाहे तो करेले को पूरा पूरा भी रख सकते हैं, हम यहाँ पे बीच में कट लगा दिए हैं। अब इसे डालेंगे एक प्रेशर कुकर में, पानी डाल देंगे इतना कि करेला डूब जाए। नमक डाल देंगे इसमें एक चम्मच और हल्दी पाउडर आधा चम्मच इसमें डाल दीजिए। अब प्रेशर कुकर को बंद करके एक ही सीटी लगाइएगा, ज़्यादा हमें इसे बॉयल नहीं करना है, बस एक सीटी हमें लगाना है। जब तक करेला बॉयल हो रहा है तब तक हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए दो चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ, एक चौथाई चम्मच मेथी दाना और यहाँ पे डेढ़ चम्मच पीला वाला सरसों, एक चौथाई चम्मच कलौंजी लिए हैं। इसे हम भून लेंगे। तो बस हल्का सा क्रंची करना है, इसका कलर चेंज नहीं करना है और बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। जब ये भुना जाए तो लास्ट में ना आपको आधा चम्मच इसमें अजवाइन डाल देना है। अजवाइन बहुत जल्दी भुना जाता है, तो लास्ट में डाल के हल्का सा इसे भून के इसे अलग बर्तन में निकाल लीजिए। जब ठंडा हो जाएगा तो हम इसे पीसेंगे। और यहाँ पे पैन में हम ढेर सारा लहसुन की कलियाँ डाल दिए हैं, इसे भी हम भून लेंगे। तो गैस का फ्लेम बिल्कुल कम रखिएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं लहसुन भी भुना गया है। तो बस अब हम इसे ठंडा कर लेंगे। यहाँ पे ये मसाला ठंडा हो गया है तो इसे हम एक जार में रख लेते हैं और पहले हम इसे पीस लेंगे, उसके बाद इसमें बाकी के मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे हम इसे पीस लिए हैं और आप देख सकते हैं हल्का सा दरदरा है ये, तो बिना पानी डाले आप इसे पीस लेंगे ना तो ये बहुत अच्छे से पिसा जाएगा। अब इसमें हम बाकी के मसाले डाल देंगे। तो सबसे पहले करेले का जो बीज है ना वो डाल लेंगे, लहसुन जो भुने थे वो डाल देंगे, एक यहाँ पे हम कच्चा आम लिए हैं वो भी डाल देंगे। थोड़ा सा पीला निकल गया था पर ये बहुत खट्टा था, तो खट्टा आम ज़रूर डालिएगा। अगर आपके पास खट्टा आम नहीं है ना तो आमचूर पाउडर डाल दीजिएगा बाद में। यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल के हम इसे पीस लिए हैं, एकदम से महीन पेस्ट हमारा तैयार है। अब हम मसाले को भूनेंगे। तो पैन में तेल डाल दिए हैं, आधा चम्मच काला सरसों और एक चौथाई चम्मच हींग, और एक छोटे साइज़ के प्याज को महीन चॉप करके डाल देना है। प्याज सॉफ्ट हो जाए तब तक हम इसे भून लेंगे। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे जो सूखे मसाले हमें डालना है। तो आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर और एक चम्मच तीखा वाला मिर्ची पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर से ना मसाले का कलर बहुत सुंदर आ जाएगा, बस इसके लिए। कुछ सेकंड के लिए मसाले को हम भून लिए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे वो पेस्ट जो बाकी मसाले को मिला के हम तैयार किए हैं। पूरा पेस्ट आपको यहाँ पे डाल देना है। साथ ही में आपको टेस्ट के अनुसार नमक भी यहीं पे डाल देना है। अब हम मसाले को अच्छे से भूनेंगे तब तक जब तक मसाले ड्राई ना हो जाए, मसाले से तेल आपको अलग ना दिखने लगे। और हाँ, अगर आपके पास कच्चा आम या आमचूर पाउडर नहीं है तो आप नींबू का जूस भी डाल सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाला भुना चुका है, इसे हम अलग बर्तन में निकाल लेते हैं, ठंडा कर लेंगे। बहुत अच्छे से मसाला हमारा यहाँ पे भुना गया है और यहाँ पे मसाला हमारा ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसे भरेंगे करेले में। करेला में हम एक सीटी लगाए थे और इसके प्रेशर को निकलने दिए थे। जब प्रेशर निकल गया है तो पानी से अलग कर दिए थे और करेला बहुत अच्छे से बॉयल हो चुका है, ठंडा भी हो गया है। तो अब आप इसमें मसाला को भर दीजिए, हाथ से, चम्मच से, जैसे भी आपको आसान लगता है वैसे आपको इसमें भर लेना है। जितना मसाला आता है उतना भर दीजिए। तो बहुत आसान है, देख सकते हैं आप कैसे। और बस ऐसे ही पूरे करेले में मसाला हम भर लिए हैं। थोड़ा सा मसाला हमारा बच गया है तो इसे आप फ्रिज में रख के ना दस दिन तक यूज कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। और किसी भी सब्जी में आप इसे भर सकते हैं, परवल, बैंगन किसी में भी भर के बना सकते हैं। यहाँ पे पूरे करेले में मसाला तो हम भर ही लिए। अब हम इसे करेंगे फ्राई। तो पैन में आपको फिर से डालना है तेल और तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें हम करेला डाल देंगे। तो जितना करेला आता है उतना डाल दीजिए। यहाँ पे मेरा पूरा ही करेला आ गया है। तो मीडियम आंच पे गैस का फ्लेम मीडियम करके अच्छे से पलटते हुए चारों तरफ एक अच्छा सा कलर आने तक आपको इसे फ्राई करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरे करेले के ऊपर ना एक अच्छा सा कलर आ गया है, बहुत अच्छे से ये फ्राई हो चुका है। तो तेज़ आंच पे इसे फ्राई नहीं कीजिएगा, स्लो आंच पे ही इसे फ्राई कीजिएगा। अब हम इसे निकाल लेते हैं और इस करेले के कलौंजी को ना आप दो दिन तक बिना फ्रिज में रखे भी यूज कर सकते हैं, ये जल्दी ख़राब नहीं होता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर आप दो दिन तीन दिन के सफ़र पे निकल रहे हैं ना तो आप इसे रास्ते में बना के ले जा सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी तो बन के तैयार होता ही है, साथ में बहुत आसान भी है। आप इसके मसाले को पहले से बना के रख सकते हैं और जब आप कहीं सफ़र पे निकल रहे हैं तब आप इसे बना के सफ़र में ले जा सकते हैं। ट्राई ज़रूर कीजिएगा, यकीन है हमें आपको ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो बनाइएगा, बताइएगा कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। रेसिपी अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुँच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।